नमस्कार, आपका स्वागत है। दोस्तों, सपने देखना आम बात है। इस संसार का हर मनुष्य सपने देखता है, लेकिन सपनों में छिपे रहस्यों को जानना हर किसी के बस की बात नहीं है। ये सपने हमारी कल्पना शक्ति की ऐसी जटिल रचना होते हैं जिसे कई बार हम समझ नहीं पाते हैं। प्राचीन ऋषि मुनियों के अनुसार तो ये किसी प्रकार के ईश्वरीय संकेत होते हैं, क्योंकि इसके पीछे भी एक गूढ़ रहस्य छिपा हुआ है। आपने भी कई बार ऐसा महसूस किया होगा कि आप सपने में कभी किसी ऐसी जगह पर पहुंच जाते हैं जो अस्तित्व में होती ही नहीं, यानी कि ऐसी जगह आपने इससे पहले कभी नहीं देखी होती है और आप सपने में उस जगह की सुंदरता को देखकर प्रसन्न हो जाते हैं। तो फिर क्या ये जगह स्वर्ग का कोई भाग होती है जहां पर हमें ईश्वर सपनों के माध्यम से पहुंचा देते हैं? इसके अलावा हम सपने में कई प्रकार के लोगों से मिलते हैं। उनमें से कुछ हमारे दोस्त, परिवार के सदस्य या फिर कोई मृत परिजन हमारे सपने में आते हैं। लेकिन कभी-कभी सपने में हमारी मुलाकात किसी ऐसे व्यक्ति से होती है जिसे हमने अपनी पूरी जिंदगी में कभी भी नहीं देखा होता है। तो फिर ऐसे लोग अचानक हमारे सपने में कहां से आ जाते हैं? प्राचीन मान्यताओं के अनुसार इन्हें ईश्वर का दूत माना गया है जो हमें सपने में किसी प्रकार का संकेत देने आते हैं। स्वप्न शास्त्र के अनुसार ईश्वर हमें सपनों के द्वारा ऐसे कई संकेत देते हैं जिससे हमें यह समझना चाहिए कि अब हमारा बुरा समय समाप्त होने वाला है और अच्छा समय आने वाला है। तो चलिए जान लेते हैं ऐसे ही कुछ सपनों के बारे में जो हमें शुभ या अशुभ संकेत देते हैं। पर उससे पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही वीडियो को एक छोटा सा लाइक जरूर करें। पहला है सपने में घोड़े देखना। यदि आप सपने में घोड़ों को दौड़ते हुए देखते हैं या स्वयं घुड़सवारी करते हैं तो इसे शुभ सपना माना गया है। यह संकेत है कि आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें आपको सफलता मिलने वाली है या आपके व्यापार में वृद्धि होने वाली है। यदि आप नौकरी की तलाश में हैं तो अब आपकी यह तलाश जल्दी ही खत्म होगी और आपको अच्छी नौकरी प्राप्त होगी। सपने में यदि आप सात घोड़ों को दौड़ते हुए देखते हैं तो इसे बहुत ही शुभ माना गया है। आपको अचानक ही कहीं से बहुत सारा धन प्राप्त हो सकता है। दूसरा है सपने में दर्पण देखना। यदि आप सपने में दर्पण में अपना चेहरा देखते हैं तो इसे शुभ संकेत माना गया है। यह संकेत है कि आप अपने अंदर काफी सारा बदलाव महसूस करेंगे और आपकी मुलाकात जल्दी किसी ऐसे व्यक्ति से हो सकती है जो आपसे बेहद प्यार करेगा और आपका जीवन साथी बनेगा। यदि ऐसा सपना कोई स्त्री देखे तो उसका विवाह किसी अमीर व्यक्ति से होने वाला है। तीसरा है सपने में बाल काटना। यदि आपको ऐसा कोई सपना आता है जिसमें आप किसी को बाल काटते हुए देखते हैं तो यह संकेत है कि आपके काम में आ रही बाधाएं अब समाप्त होने वाली है। आप जिस महत्वपूर्ण कार्य को करने की योजना बना रहे हैं अब उसे खुले दिल से बिना कुछ सोचे पूर्ण कर सकते हैं। वही सपने में खुद को बाल काटते हुए देखना अच्छा संकेत माना नहीं जाता।
यह धन के खर्च को दर्शाता है। चौथा है सपने में बारिश देखना। अगर आप सपने में काले बादल देखते हैं या फिर बारिश होते हुए देखते हैं तो ऐसे सपने शुभ माने गए हैं। इसका अर्थ यह है कि आपने जिस कार्य में अपना पैसा लगाया है, वहां पर आपको दुगना फायदा हो सकता है और आने वाले समय में आपके जीवन में धन की वर्षा हो सकती है। पांचवा है सपने में चांद देखना। यदि आप सपने में चंद्रमा को देखते हैं तो इसे भी शुभ संकेत माना गया है। चंद्रमा को शीतलता और शांति का प्रतीक माना गया है। अगर आप सपने में चंद्रमा देखते हैं तो यह आपके जीवन में आने वाले सुकून को दर्शाता है। जल्दी ही आपके जीवन में अच्छा समय आने वाला है और आपका बुरा समय अब समाप्त होने वाला है। छठा सपना, सपने में श्रृंगार की हुई स्त्री को देखना। अगर आपको सपने में किसी ऐसी स्त्री के दर्शन होते हैं जिसने लाल साड़ी पहनी हुई हो और श्रृंगार किया हो और श्रृंगार किया हुआ हो तो इसे बहुत ही शुभ संकेत माना गया है। माँ लक्ष्मी आप पर बहुत ही प्रसन्न है और जल्दी ही आपको धन का लाभ होने वाला है। कैसे आपको बहुत सारे धन की प्राप्ति हो सकती है। यदि आप सपने में किसी स्त्री को नहाते हुए देखते हैं तो इसे भी शुभ संकेत माना गया है। यह दर्शाता है कि आपको आपके कार्य में सफलता मिलने वाली है और अब आपके जीवन में सुख समृद्धि और संपन्नता आने वाली है। लेकिन यदि आप किसी स्त्री को गंदे पानी से नहाते हुए देखते हैं या कीचड़ में देखते हैं तो इसे दुर्भाग्य का सूचक माना गया है। सपने में स्त्री को गुस्सा करते हुए देखना। स्वप्न शास्त्र के अनुसार यदि आप सपने में किसी स्त्री को गुस्सा करते हुए देखते हैं तो इसे शुभ सपना माना गया है, या फिर सपने में कोई स्त्री आपके साथ धोखा करती है या आपको झूठ बोलकर फंसाती है तो यह भी शुभ संकेत माना गया है। आप जो भी कार्य कर रहे हैं उसमें आने वाली बाधाएं अब समाप्त होने वाली है और आपको उस कार्य में दुगना फायदा होने वाला है। इसलिए यदि आपको सपने में कोई प्रिय व्यक्ति या कोई स्त्री आपके ऊपर गुस्सा करते हुए दिखाई दे या आपके साथ छल कपट करती हुई दिखाई दे तो इससे निराश होने की आवश्यकता नहीं है। यह शुभ संकेतों में से एक है। सपने में घर का निर्माण करते हुए देखना। यदि आप सपने में किसी भवन के निर्माण का कार्य देखते हैं तो निकट भविष्य में आपकी तरक्की होने वाली है। आपके व्यापार में या फिर कार्यक्षेत्र में आपको कोई खुशखबरी मिल सकती है। और आखिरी है सपने में खुद को समाप्त करते हुए देखना। अगर आप सपने में खुद को आत्महत्या करते हुए या खुदकुशी करते हुए देखते हैं तो आपको बिल्कुल घबराने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि ऐसा सपना बहुत ही शुभ माना गया है। ऐसा सपना आपकी आयु बढ़ाने का काम करता है। तो दोस्तों, ये थे वह सपने और उनका आपके जीवन पर होने वाले परिणाम। अगर ये जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट में जय माँ लक्ष्मी, जय श्री कृष्ण अवश्य लिखें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।